पाएँगे। तो बच्चों आज के लिए गुड गुड आफ्टरनून। आज का जो Pyramid होने वाला है, कल हमने इस तरह का Pyramid देखा था प्रीवियस लेक्चर में, आज हम इस वाले Pyramid को देखेंगे बिल्कुल उसका उल्टा। ठीक, अब आपको स्क्रीन में जो दिख रहा होगा, मैंने ब्लू कलर का जो मार्क कर लिया है उससे क्लियर विजिबल है कि जो हॉरिजॉन्टल लाइन होती हैं उनको हम रो बोलते हैं और जो वर्टिकल लाइन होती हैं उनको हम कॉलम बोलते हैं। ठीक है, तो आप यहाँ देख पा रहे होंगे रो नंबर वन, अगर मैं रो नंबर वन में देखूँ तो आपको दिख रहा होगा यहाँ सिंगल एक प्रिंट हो रहा है। ठीक है, और मैंने आपको कल बताया था कि हम इसमें फोर स्टेप प्रोसेस को फॉलो करते हैं। जब भी हम Pyramid की प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे तो हम फोर स्टेप प्रोसेस को फॉलो करेंगे। कौन कौन सी फोर स्टेप प्रोसेस होंगी? तो सबसे पहली जो स्टेप होगी आपकी वो होगी किसी भी Pyramid को इस तरीके से डिजाइन कर लेना। ठीक है, रोज एंड कॉलम में बांट लेना। अगर मैं इसको और फाइन तरीके से डिजाइन करूँ तो आप जरा गौर से देखना, मैं इसको डिजाइन करता हूँ आप लोगों के लिए। सॉरी, ये कुछ ज़्यादा बड़ा हो गया है, ये लो, ये गए, ये बिल्कुल फाइन तरीके से मैं डिजाइन करता हूँ आप लोगों के लिए। ये आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा, ये देखो हॉरिजॉन्टल लाइन, जितनी भी हॉरिजॉन्टल लाइन आपको दिख रही है मैं बिल्कुल फाइन करने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि कोई डिस्टोर्शन ना हो। ये देखिए, ये देखिए, ये तीसरा वाला रो, ये चौथा वाला रो। ठीक है, अब आपकी स्क्रीन में साफ-साफ आपको दिख रहा है कि कौन से वाले पिक्सल यानी कौन से वाले रोज और कौन से वाले कॉलम में कौन सा एलिमेंट पड़ा हुआ है। अब ये तो हुई पहली बात, यानी पहला स्टेप हमने फॉलो कर लिया है। दूसरे स्टेप को हम फॉलो करेंगे तो दूसरे स्टेप के अंदर क्या आएगा, दूसरे नंबर स्टेप में आएगा जो मैं आपके सामने लिखने वाला हूं। आप कुछ मत कीजिएगा, मैं यहाँ पे कलर चेंज कर लेता हूँ, ये वाला, सॉरी सेकंड नंबर का स्टेप होगा ये, मैं थोड़ा इस मार्कर को और बढ़ा लेता हूँ। सेकंड नंबर का स्टेप होगा ये, और सेकंड नंबर ऑफ स्टेप में क्या होने वाला है ये देखिए आप। आपको कुछ नहीं करना, आपको आई और जे के रूप में अलग-अलग क्लासीफाई कर देना है। ठीक है, आई और जे, ऐसा क्यों? क्योंकि आई जो है रो को यहाँ पे शो कर रहा है और जे है कॉलम को शो कर रहा है। ठीक है, अब जो रोज हैं आपको यहाँ पे नंबर देखिए, रो कितनी है, one two three four five. कुछ नहीं करना, आप तो सिर्फ नंबर लिख दीजिए यहाँ पे, one two three four and five. कुछ भी नहीं करना, सिर्फ़ नंबर लिख दीजिए। अब नोट कीजिएगा, इस रो के अंदर आई के अंदर जो आई की वैल्यू वन है, इसमें देखिए आप कितने इसके अंदर कॉलम की वैल्यूज़ बनी हुई हैं। यानी कि इसमें कौन से नंबर ऑफ़ कॉलम में बना हुआ है। अगर आप देखेंगे तो कॉलम नंबर फाइव में बन रहा है तो आपको कुछ नहीं करना, यहाँ फाइव लिख दीजिए। कुछ भी नहीं करना, फाइव। देख रहे हैं आप? ये मैं कलर कर देता हूँ, ये देखिए, यहाँ फाइव। अगर आप रो नंबर टू पे जाएँगे, रो नंबर टू में आप देखेंगे तो कौन कौन से वो एरिया है जहाँ पे स्टार बना हुआ है। आप देखेंगे फोर पे बना हुआ है, फाइव पे बना हुआ है। तो आप लिखते जाइए हाथों हाथ, फोर पे बना हुआ है और फाइव पे बना हुआ है। फिर आप रो नंबर थ्री पे जाइए, कौन सा बना हुआ है? रो नंबर थ्री पे एक तो यहाँ बना हुआ है, थ्री पे, फोर पे एंड फाइव पे, यानी three, four and five. And in the same manner आप फोर पे जाएँगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे टू में, थ्री में, फोर में एंड फाइव में बना हुआ है, यानी कि two, three, four and five यहाँ पे इस जगह स्टार बना हुआ है। सिमिलरली लास्ट केस में अगर आप देखेंगे तो आप देख पा रहे होंगे रो नंबर फाइव में कहाँ कहाँ पे बना हुआ है। ये तो बहुत इजी हो गया, one, two, three, four and five. तो इससे हमें ये चीज तो क्लियर हो गई है कि हमें इससे ये चीज क्लियर हो गया कि भैया अगर मैं रो नंबर वन की बात करूँगा तो स्टार कहाँ बना हुआ है, रो नंबर टू की करूँगा तो स्टार कहाँ बना हुआ है। मैंने कुछ नहीं किया, बस यही यहाँ पे बना हुआ है। तो ये सेकंड स्टेप भी फॉलो हमने कर लिया। अब हम चलते हैं स्टेप नंबर थ्री पे। स्टेप नंबर थ्री से क्या होगा, हमें ये चीज पता करनी है कि ऐसा मैं कौन सा लॉजिक लगाऊँ इफ स्टेटमेंट में जहाँ मेरा ये का एज इट इज मेरा स्टार बन जाए। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कुछ नहीं करना, आपको एक तरफ लिखना है जे और एक तरफ लिखना है आई, ठीक है, बस ये छोटा सा काम करना है। अब आपने आई और जे तो बना लिया, अब इसमें कंडीशन लगानी है हमें। कंडीशन क्या लगानी है, अब आप नोट करो यहाँ पे आई की वैल्यू कहाँ से लेकर कहाँ तक थी रो की वैल्यू, मैं दूसरे कलर को यूज कर लेता हूँ, रेड को, one two three four and five, यहाँ पे पाँच हमें रोज दिख रहे हैं। अब मेरी जे की वैल्यू तो आपने देख ही ली, ये ये रही, यहाँ यहाँ पे स्टार बने हुए थे, ये देखिए सारे, ठीक है। अब मुझे इनको देखना है, अगर मैं रो वन को देखता हूँ तो पाँचवें नंबर पे आ रहा है, यानी मैं ऐसी कौन सी कंडीशन लगाऊँ लेस देन या ग्रेटर देन कि मेरी वैल्यू फाइव आ जाए, तो मैं यहाँ फाइव तो लिख ही देता हूँ आराम से, ठीक है। फिर नेक्स्ट वैल्यू क्या है हमारी फोर, देखो आप देख पा रहे होंगे यहाँ फाइव, सबसे पहले जो पहली वैल्यू है फाइव है, फिर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे देखिए स्क्रीन में, यहाँ पे सब पहले फाइव, फिर फोर, फिर थ्री, फिर टू, फिर वन। आप देख रहे हैं उल्टी गिनती चल रही है, वन को देखेंगे तो फाइव, टू को देखेंगे तो फोर, थ्री को देखेंगे तो थ्री, टू को देखेंगे तो फोर को देखेंगे तो टू एंड फाइव को देखेंगे तो वन। आपको ऐसा नहीं लग रहा बिल्कुल उल्टी गिनती चल रही है? तो ऐसी कौन सी कंडीशन लगाएँ हम यहाँ पे कि जे ग्रेटर देन और इक्वल टू फाइव हो जाए। क्या देखो तो अगर ये कंडीशन फुलफिल हो रही हो तो हमें ये देखना पड़ेगा, यानी कि अगर जे की वैल्यू फाइव है, क्या जे बराबर है क्या पाँच के? यस, कंडीशन ट्रू है। अगर जे की वैल्यू ज्यादा हो जाती है तो फॉल्स हो जाता है। आप यहाँ करके देखते हैं ना हम लोग, मैंने कंडीशन लगाई J is greater than equal to five लगाता हूँ तो कंडीशन फुलफिल हो रही है क्या देखते हैं। अगर जे की वैल्यू मैं मान लेता हूँ जीरो, जीरो तो वैसे कंडीशन फॉल्स हो गई, ये तो आएगी नहीं। वन डालता हूँ ये भी नहीं आएगी, टू डालता हूँ ये भी नहीं आएगी, थ्री डालता हूँ ये भी नहीं आएगी, फोर डालता हूँ ये भी नहीं आएगी, फाइव डालता हूँ, यानी कि आप देख रहे हैं ग्रेटर देन और इक्वल टू लिखा है, जैसे फाइव होगा तो इक्वल टू वाला साइन आ गया तो कंडीशन ट्रू हो गई। फिर मैं सिक्स डालता हूँ, यस सिक्स के लिए भी चल जाएगा, सेवन के लिए भी चल जाएगा, टेन के लिए भी चल जाएगा, मगर मुझे ये तो नहीं चाहिए। इसका मतलब मुझे कंडीशन कुछ और लगानी पड़ेगी, ठीक है। और वो कंडीशन क्या लगानी पड़ेगी, हमें थोड़ा सोचना पड़ेगा कि हमें क्या लगाएँ यहाँ पे। इसका मतलब ये हुआ कि मुझे यहाँ पे फिर से मैं जे के लिए लगाता हूँ, यानी फाइव के लिए तो बिल्कुल ये कंडीशन तो ट्रू है। ऐसी तरीके से फोर के लिए देखो ये ट्रू है क्या, J greater than equal to four के लिए बिल्कुल ट्रू है, जब तक फोर के बराबर नहीं होगा तो ये फोर आएगा ही नहीं। सिमिलरली थ्री के लिए करना है मुझे J is greater than equal to three, two के लिए करना है J is greater than equal to two, J is greater than equal to one, बिल्कुल कंडीशन ट्रू है। तो मैं इसे इन जनरल, अगर मैं इतनी बड़ी प्रोग्रामिंग को, इतने बड़े लॉजिक को मैं अगर एक शब्द में कन्वर्ट करना चाहूं, यानी कि मैं अब स्टेप नंबर फोर पे आ गया हूं। स्टेप नंबर फोर पे मुझे क्या करना है, जे, ठीक है, ये कंडीशन थी मेरी, J greater than equal to, यहाँ पे देख रहे हो आप, यहाँ पाँच से ज्यादा वैल्यूज ही नहीं है, तो अगर मैं यहाँ पे कंडीशन लगाऊँ सिक्स माइनस आई, तो ये चल जाना चाहिए प्रोग्राम। चलो करके देख लेते हैं। मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, ब्लैक कलर ले लेता हूँ। देखिए जे की वैल्यू है five greater than equal to six minus I, I की वैल्यू क्या है यहाँ पे, देखिए यहाँ पे आई की वैल्यू वन, तो इसका मतलब फाइव आना चाहिए। Five is greater than equal to five, condition बिल्कुल ट्रू हो गई, यानी कि फिफ्थ वाले वैल्यू पे ही तो देखो स्टार बन रहा है सबसे पहला। दूसरा देख लेते हैं, नेक्स्ट वैल्यू है हमारी फोर, जे की वैल्यू क्या है, फोर ही तो है, Four greater than equal to six minus two, तो क्या फोर आ रहा है? यस, फोर माइनस टू कितना होता है? ओ, सिक्स माइनस टू कितना होता है? फोर होता है। तो ये कंडीशन ट्रू हो गई, यहाँ पे फोर आ गया, कंडीशन बिल्कुल ट्रू। और ये देखिए ये तो फाइव भी है, यहाँ तो फाइव के लिए भी चलेगा, फिर फाइव के लिए चलेगा, पहले फोर के लिए चलेगा, फिर फाइव के लिए चलेगा, कंडीशन बिल्कुल ट्रू। अब ये तो हुई सिंपल समझने वाली बात, इसको मैं और डिटेल में समझाता हूँ, पहले कोडिंग के थ्रू समझ लेते हैं। आप यहाँ पे जाइए, ठीक है, यहाँ पे ऑनलाइन कंपाइलर हम जाते हैं, ऑनलाइन कंपाइलर पर चेक करते हैं कि कहाँ पे हम ये कोड कर सकते हैं। ठीक है, ये रहा ऑनलाइन कंपाइलर। अब यहाँ पे देखते हैं क्या ये बन रहा है, तो आप नोट कीजिएगा। सबसे पहले मैं कोड आपके सामने ही कर लेता हूँ। यहाँ पे लिखिए आप सबसे पहले वेरिएबल का नाम, इंट आई कोमा जे। अभी आपके सामने मैंने आई कोमा जे ही लिए थे, तो ये सबसे पहले आई कोमा जे मैंने ले लिए। क्यों लिए? रोज एंड कॉलम को बताने के लिए। अब दूसरी बात, हम बनाएँगे फॉर लूप। फॉर लूप में क्या करेंगे, सबसे पहले रो के लिए करेंगे I equal to one colon I less than equal to five और आई प्लस प्लस। सबसे पहले तो आप रो के लिए बना लो, ठीक है, फिर अब आप कॉलम के लिए बनाओ। कॉलम के लिए बनाते हैं for j equal to one, j is less than equal to five, j plus plus, ठीक है। अब यहाँ पे जो मैंने कल आपको दिखाया था इफ कंडीशन लगाने के लिए, तो इफ कंडीशन के लिए आप लगाइए इफ, अभी मैंने आपको सिखाई थी just j less than, sorry condition थी हमारी greater than equal to I, नहीं सॉरी सिक्स माइनस आई, ये कंडीशन थी हमारी। और जब ये आ जाए तो क्या प्रिंट होना चाहिए ये भी देख लेते हैं हम लोग। हमारे यहाँ पे प्रिंट होना चाहिए star instead of hello, star, ठीक है। और स्टार प्रिंट होने के बाद अगर नहीं होता इन केस तो क्या होना चाहिए, else else print F space print होना चाहिए। और स्पेस प्रिंट होने के बाद प्रिंट एन हो जाना चाहिए, प्रिंट एफ स्लैश एन हो जाना चाहिए, नेक्स्ट लाइन, ठीक है। अब जब ये हो जाए तो हमें करली ब्रेसेस बंद कर लेना चाहिए, करली ब्रेसेस बंद। अब देखिए ये मैंने प्रोग्राम बनाया, अब इसे रन करा के देखते हैं। ओहो, देखा आपने क्या हुआ, ये बिल्कुल गलत हो गया प्रिंट, ठीक है, दिख रहा है बच्चों। तो इसमें क्या किया जाए, गलती कहाँ हुई, इसको हमें चेक करना है। चलिए इसे चेक करते हैं। अब आप देखिए आई जे यहाँ पे बन गया आपका, ठीक है, ये यहाँ पे बन गया है फॉर लूप आपका, और इस फॉर लूप के बाद यहाँ पे इफ कंडीशन आ गई है, इफ कंडीशन कंडीशन के बाद प्रिंट एफ आ चुका है, और उसके बाद एल्स आ चुका है, एल्स के बाद यहाँ पे आएगा करली ब्रेसेस, ठीक है, और ये यहाँ से मिट जाएगा, और ये मिटते ही रन कराइए। हम्म, ऊपर वाली लाइन के लिए भी थोड़ा गड़बड़ हो रहा है। अब आप देख रहे होंगे बहुत अपन लगभग पास ही आ चुके हैं। अब हमें ऊपर वाली जो लाइन है दो और एक को सॉर्ट करना है, ठीक है, क्योंकि मैं आपको पहले दिखा दूं फिर इसको वापस से लेके आऊंगा। आप यहाँ देखिए, मुझे इस तरीके का शेप बनाना है, और जब मुझे इस तरीके का शेप बनाना है तो मुझे कोडिंग भी उस हिसाब से करनी पड़ेगी, ठीक है। सिक्स माइनस आई या फाइव माइनस आई, ठीक है। वापस आपको ले चलता हूं, ये देखिए यहाँ पे यहाँ हम पहुंच चुके हैं वन टू थ्री फोर, क्योंकि यहाँ पे सिक्स है तो यहाँ पे वन से अगर मैं काउंट कर रहा हूँ तो मुझे एक एलिमेंट और कम करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए अब इसमें आगे बढ़ते हैं बच्चों। अब आपको यहाँ पे दिख रहा होगा वही प्रोग्राम अगर मैं दूसरे कंपाइलर में बना रहा हूँ तो आपको ये साफ-साफ दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे हुआ क्या है मैं आपको वो समझाता हूँ, ठीक है, बहुत ढंग से देखिएगा। यहाँ पे सबसे पहले आई और जे रोज एंड कॉलम्स के लिए यहाँ पे आ गया है। अब आई की वैल्यू है जीरो, यानी कि जीरो क्या छोटा है या लेस देन या बराबर है क्या फाइव के? कंडीशन बिल्कुल ट्रू है। कंडीशन जब ट्रू होती है तो नीचे की तरफ आते हैं, ये हम फॉर लूप में जानते हैं। फिर जे देख रहा है, जे इक्वल टू जीरो, क्या जीरो छोटा है या बड़ा है या छोटा है या बराबर है क्या फाइव के? कंडीशन बिल्कुल ट्रू है। फिर नीचे आ गए। अब यहाँ पे जे की वैल्यू है जीरो, ठीक है। आप लोग ये ध्यान रखना, अगर मैं इसको स्क्रीन मान के चलूं है ना? ये है one two three four five, one two three four और ये फाइव। हम इसकी बात कर रहे हैं, ये है ऊपर वाला जो है ये कॉलम है सी वन सी टू, ऐसे ये सी फोर तक है या सी फाइव तक मान लीजिए आप, तो ये आर वन से लेके आर फाइव तक मान लीजिए, ठीक है। अब ये कह रहा है कि जीरो क्या बड़ा है, क्या ग्रेटर देन या equal to C six minus zero है क्या, यानी कि क्या जे बड़ा है क्या उसके साथ? नहीं है। That means यहाँ पे तो कुछ भी प्रिंट नहीं हुआ, ठीक है, क्योंकि कंडीशन फॉल्स हो गई, ये यहाँ पे आ गया। अब इसकी वैल्यू फिर बढ़ गई, इसकी वैल्यू हो गई अब कितनी, जे की कितनी हो गई, J plus one, J plus plus के साथ क्या होती है, जे प्लस प्लस के मतलब ये होता है पहले जीरो थी, अब जीरो प्लस वन हो गई, that means अब जे की वैल्यू वन हो गई। अब आई हो गया वन, क्या वन क्या छोटा है, बड़ा है क्या सिक्स से? कंडीशन अभी फॉल्स है। फिर यहाँ पे डैश, यानी ये वो एरिया बता रहा है बेटा कि ये सीधे प्रिंट होके यहाँ पे जा रहा है, यानी स्पेस प्रिंट हो रहा है। स्पेस क्यों? क्योंकि हमें बनाना ही कुछ ऐसा ट्रायंगल है, और जब हमें ऐसा ट्रायंगल बनाना है तो हमारे यहाँ तो फ्री ही है जगह, ये वाली जगह ये तो फ्री है, तो हमें यहाँ पे स्पेस ही तो प्रिंट कराना है, इसलिए हम प्रिंट करा रहे हैं, क्योंकि हमें तो यहाँ तो स्टार से मतलब है और किससे मतलब नहीं है, ठीक। सिमिलरली अब इसकी वैल्यू फिर एक से इंक्रीमेंट हो गई तो हो गई टू, अब टू के लिए ये भी हो गया, फिर हो गया थ्री, थ्री के लिए भी हो गया, ठीक है। अब थ्री के बाद आता है फोर, ठीक है। अब जैसे फोर हुआ, फोर भी कंडीशन फॉल्स, फाइव हुआ, फाइव होते ही इसकी वैल्यू हो गई चेंज, यानी फाइव की वैल्यू बराबर हो गई, तो सबसे पहला स्टार प्रिंट हुआ यहाँ पे, ये लो, ये वाला सबसे पहला स्टार, ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद फिर हो गई छह वैल्यू, अब छह की वैल्यू प्रिंट होते कंडीशन फॉल्स, वो बाहर आ गया, यानी कि अब आई की वैल्यू में जो पहले आई की वैल्यू जीरो थी तो वो जीरो प्लस वन यानी एक से इंक्रीमेंट हो गया, यानी कि अभी हम रो नंबर वन के लिए कर रहे थे, अब हम रो नंबर टू के लिए करेंगे। तो फिर से यहीं पे उसने यही किया, वो जे पे गया, जे की वैल्यू फिर से जीरो, फिर वन, फिर टू, ऐसे चलता गई। तो पहले इसके लिए, फिर इसके लिए, फिर इसके लिए, फिर जैसे ही उसकी वैल्यू आई फोर तो उसकी कंडीशन हो गई फॉल्स, उसने स्टार प्रिंट करा दिया। फिर यहाँ पे वे पांचवे के लिए स्टार प्रिंट करा दिया, फिर वापस की फॉल्स ऊपर जाके ये कंडीशन फॉल्स हो गई, फिर ऊपर गया आई की वैल्यू में फिर इंक्रीमेंट हुआ, अब आई की वैल्यू हो गई थ्री, तो अब रो नंबर थ्री के लिए चल रहा है, एंड सो ऑन। ये तरीका है। तो क्या बच्चों आपको ये समझ में आ... चलिए बच्चों अब मैं इसे थोड़ा और ब्रॉड कैटेगरी में समझाता हूँ, इसको समझने की कोशिश कीजिएगा।
होता क्या है, सबसे पहले आई की वैल्यू है ज़ीरो, इनिशियलाइज कर रहे हैं हम लोग। इनिशियलाइज करने के बाद ये नेक्स्ट वाली लाइन में पहुँचता है, यानी कि i is less than equal to five. अब आई की वैल्यू है ज़ीरो, तो ये सबसे पहले कंप्यूटर चेक करेगा क्या ज़ीरो छोटा है या बराबर है क्या फाइव से। कंडीशन बिल्कुल ट्रू है। तो फॉर लूप में क्या होता है, एक रूल है बेटा कि अगर कंडीशन ऐसी होती है तो वो नीचे की तरफ़ जाता है। कंडीशन जब भी ट्रू होगी वो नीचे जाएगा, तो नीचे जाते उसे एक और फॉर लूप मिला। अब वो फॉर लूप कौन सा मिला उसे? उसे फॉर लूप मिला कि जिसके अंदर उसे ये देखना है जे के लिए, क्या जे की वैल्यू ज़ीरो है, क्या वो छोटी है या बराबर है क्या फाइव से। कंडीशन बिल्कुल ट्रू है, ट्रू है ना। और जैसे कंडीशन ट्रू हुई वो नीचे जाता है, जैसा कि मैंने भी थोड़ी देर पहले बताया। जैसे ही वो नीचे गया तो उसने नीचे जाके क्या देखा, उसने देखा कि जे की वैल्यू तो पहले से ज़ीरो है। फिर उसमें एक कंडीशन और आ गई ग्रेटर देन, और ग्रेटर देन इक्वल टू के साथ क्या कंडीशन है, छह को माइनस कर रहे हैं माइनस आई से, और आई की वैल्यू हमें पता ही है, आई की वैल्यू ज़ीरो है, क्योंकि ऊपर से देखो ज़ीरो तो आ रही है, ये मैंने टिक मार रखा है। तो आप देखोगे क्या ज़ीरो ग्रेटर देन या equal to six minus zero से बड़ा है या बराबर है? ऑब्वियसली छोटा है, कंडीशन फॉल्स। अगर कंडीशन ट्रू होती ना बेटा तो स्टार प्रिंट कराता वो, और स्टार प्रिंट कराता तो कहाँ कराता, पहली वाली लाइन में कराता यहाँ पे, मगर वो यहाँ नहीं करा सकता। क्यों नहीं करा सकता? क्योंकि उसे यहाँ पे कंडीशन फॉल्स हो गई, तो वो सीधे एल्स वाले पार्ट में जाएगा। इफ़ की खास बात ये होती है, इफ़ अगर कंडीशन ट्रू होती है तो नीचे आता है, और अगर फॉल्स होती है तो वो बिल्कुल ही एल्स वाली कंडीशन में प्रिंट कराता है, और एल्स वाली कंडीशन में स्पेस है तो यहाँ पे स्पेस, ये मैंने स्पेस प्रिंट कराया, राइट। फिर ये ऊपर गया, अब मैं इसको फिर से डिलीट करता हूँ इन सबको, ये सारे कचरों को, ठीक है। अब ये हो ही गया यहाँ पे, अब वापस आते हैं, अब ये कंडीशन फिर ऊपर गई तो यहाँ पे गई वापस जे में। ध्यान रखना ये जो इनर लूप दिख रहा है ना बच्चों, अभी यहीं पे काम होगा, उसके बाद हम आउटर लूप में जाएँगे, इसे कहते हैं इनर लूप, क्योंकि देखो if statement कहाँ है, इसके अंदर ही तो है, इसके अंदर। तो अब वापस ही ऊपर गया, ऊपर जाके इसने क्या देखा कि यहाँ पे लिखा था जे प्लस प्लस, और हमें पता है जे की वैल्यू है ज़ीरो, और आपको यह भी पता है कि जे प्लस प्लस को अपन ऐसे भी लिखते हैं जे प्लस वन, तो इसका मतलब जे की वैल्यू पहले ज़ीरो थी, ज़ीरो में अगर आप एक का इंक्रीमेंट कर दोगे तो जे की वैल्यू हो जाएगी वन, ठीक है। तो ये हो गया वन, अब जे की नई वैल्यू हो गई वन, यानी कि इस जे प्लस प्लस से वन हो गई। फिर से ये कंपेयर करके यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे इसने फिर वही कंडीशन देखी, कंडीशन क्या देखी, वन क्या छोटा है या बराबर है क्या फाइव से, कंडीशन अभी भी ट्रू हो गई और ट्रू होते ही नीचे आई। नीचे आते ही अब जे की वैल्यू तो वन है। वन है। One greater than equal to six minus zero. अभी भी ज़ीरो चलेगा बच्चों, क्यों चलेगा? जब तक आई की वैल्यू चेंज नहीं होती और जे पूरी तरीके से कंप्लीट पाँच तक, पाँच बार नहीं चल जाता, तब तक यही होता रहेगा। ऐसा क्यों? क्योंकि हमें पता है, अगर आप देखोगे यहाँ पे तो मैं आपको दिखा दूँ कि हमें यहाँ पे चलाना, देखो पाँच में प्रिंट हो रहा है, ये देखो पाँच में प्रिंट हो रहा है ना, ये पाँच में, ये देखो पाँच आ रहा है, आई की वैल्यू पहले के लिए पाँच आ रही है, तो मतलब मुझे यहाँ तक प्रिंट कराना है, ठीक है। तो अब वापस देखिए, तो इसका मतलब ये कंडीशन फिर से ट्रू मतलब फॉल्स हो गई, क्योंकि वन कभी बड़ा हो ही नहीं सकता, तो इसका मतलब फिर से ये कहाँ पे आ गया, स्पेस प्रिंट कराया, ये स्पेस। सिमिलरली अब जे की वैल्यू में फिर इंक्रीमेंट हो गया, अब जे की वैल्यू हो गई टू, फिर ये हो गया टू, कंडीशन फॉल्स हुई, फिर स्पेस, फिर स्पेस, फिर जे की वैल्यू हो जाएगी फाइव, तो क्या फाइव बराबर है? बिल्कुल कंडीशन सेम है। फिर अब फाइव के लिए चला रहा हूं मैं सीधे, देखो थ्री और फोर मैंने स्किप कर दिया क्योंकि आपको समझ में आ गया होगा। अब फाइव के लिए आता हूं मैं, तो अब यहाँ किस वो आ चुका है वैल्यू फाइव जे की, J greater than equal to six minus zero, condition अभी भी वही है, फिर फॉल्स। अब आप कंडीशन फॉल्स हो गई, अब वापस अपन आते हैं छह के लिए, छह is greater than equal to six minus zero, condition true, तो सबसे पहले छह के लिए यहाँ पे प्रिंट होगा, सॉरी छह सिक्स जीरो के लिए, यहाँ पे सी सिक्स के लिए। यहाँ सी सिक्स क्यों कर रहा हूं बच्चों मैं, क्योंकि मैंने जीरो ले रखा है, इसलिए मेरे को एक एक्स्ट्रा वैल्यू लेनी पड़ रही है। अगर मैं वन लेता, क्योंकि देखो अगर आपको पता हो मैंने यहाँ पे वन लिया था वन, इसलिए मैंने फाइव लिया है। अब जैसे मैं जीरो ले रहा हूं तो मुझे एक वैल्यू बढ़ानी पड़ेगी, तो मतलब यहाँ पे भी स्पेस और यहाँ पे पहला स्टार प्रिंट हो गया। कब होगा? जब दोनों की वैल्यू बराबर हो जाएगी, ठीक है। अब आपको समझ में आ गया होगा।